देश के यससवी परदानमंत्री जी से बिहार के विकास की चर्चा और बिहार के से और संब्रिद्ध हो और उनका मागदर्शन मिले नई सरकार बनी है इंडिये की सरकार उनकी कमिट्मेंट थी 2020 में उसी को आगे बढ़ाने का काम हम लोग करेंगे और साथ साथ हम लोगों ने परदानमत्री जी को विशेश तोर पर धन्रवाद दिया है कि उन्होंने सरदे कपूरी ठाकुर जी को भारत रतन देकर इस देश में एक पिछड़े का सम्मान बढ़ाया पिछड़े का सम्मान में और बिहार का गौरब बढ़ाने का सर एक और सवाल है फ्लोटेस होना है बारक को लेकिन ये कहा जा रहा है कि कई सारे जो कॉंग्रेस की लीजर है उनको पहले सही तिलंगाना भेज़ दिया है आप ये बताईए कि दो पार्टी की सरकार है और तीसरा का सईयोग है 128 बिदायक हमारे पास है हमको क्या लेना देना कांगरेस पार्टी के बिदायकों से वोट तोरे लेना है लेकिन उन लोगों को डर लग रहा है ये दुरभाग है ये घुमाने का प्रियोजन है कि यहां गुमाएंगे वहां गुमाएंगे महौल खराब करेंगे देश का यहीं सिर्फ उनका काम है आज देश के मानिया प्रधानमंत्र जी का सिष्टाचार मुलाका था उनको नमन करने आभार व्यक्त करने असिरवाद लेने हम लोग आये थे उनका मागदर्सन प्राप्त हुआ और विहार के अंदर एक नई बदलाओ कम समय में वहतर सुसासन और विकास की गति को वरहाने का संकल्प को पूरा करना है विहार को जिस अरजकता में राजत के लोग ले जा रहे थे आज डबल इंजन की सरकार देश के प्रधान मंत्री और विहार के मुख मंत्री जी ने एंड वाल यह सर कि बारतारी को ट्रस्ट वोट होना है लेकिन उससे पहले जो कॉंग्रेस के लीजर है उनको तेलंगाना भेज दिया गया यह कारार के बीजेपी उनको अपने पक्ष में इस तरगी की जो बाते निकल कर सामने आज़े यह कॉंग्रेस की मानसिकता को जलकाता है जनता के जनादे स्पराप्त किये हुए विधायक पर विश्वास करना चाहिए लोगतंत्र में उनको विश्वास है तो जनता को ये विधायक को बंधुआ मजदूर के तरह बांध करके यहां से वहां ले जाके गुमाते रहना भारतिये जनता पर पर करेक्टर नहीं है और विधायक पर जब विश्वास नहीं है तो इनको लोगतंत्र पर विश्वास नहीं है और ऐसे लोग डड़े सामें लोग होते हैं क्योंकि जिनके मन के अंदर नियत में खोट रहता है इसलिए वह भैभीत रहते हैं